हम बात कर रहे हैं IFCI की आज के दिन की बात कर रहे तो IFCI में फिलहाल हमको 2% टक की गिरावट के साथ हम देख सकते स्टॉक जो 82.06 पैसे पर ट्रेड होता नजर आ रहा है लगातार स्टॉक में गिरावट देखने के लिए मिली 92 के लेवल से गिरावट दिखा रहा है लेकिन इससे पहले वीडियो में हमने डिसकस किया था इस हाई को मेदर सपोर्ट के थोर पर 80 के लेवल को हम देख सकते हैं उसी लेवल पर स्टॉक सपोर्ट लेता नजर आ रहा है तो IFCI के लिए important रहेगा 80 का level breakdown कर जाता है तो next support 76 का level जब तक stock is low के उपर है ने 76 के उपर ही stock को sustain होना अपने recent high को breakout के लिए अगर इस level को breakdown कर जाता है 76 के level को तो वह इसे condition में फिर 70 से लेके 60 तक का भी fall stock दिखा सकता है फिर नीचे की और 64-60 का level इसके लिए major support का काम करेगा तो 80 के level से हमको buying देखने के लिए मिल रहे है stock bounce back करता नजार आ रहा है ऐसी condition में 84 का level immediate target बनेगा इसको breakout कर गया तो 88 next target और 88 के breakout के बाद 90 से लेके 92 next target जहां से stock ने दो दफ़ा correction दिखाया हुआ और 92 का level breakout कर जाता है तो फिर 94 से 100 तक का jump IFCI दिखा सकता है 98 100 तक का जो level है 98 100 और 102 यह जो level इसके लिए major resistance का का काम करेगे तो इसके आसपास ठीक रहेगा fresh buying को avoid करना क्योंकि यहां से फिर stock rejection के साथ बड़ी गिरावट भी दिखा सकता है इसलिए इस level के आसपास fresh buying को avoid करेंगे और अगर stock 100 का level breakout करके 2 से 3 दिन sustain हो गया इसको break out करके 2 से 3 दिन sustain हो गया तो फिर उसके बाद लगातार थेजी देखने के लिए मिल सकती है वीडियो education purpose के लिए कोई buy sale या hold की सला नहीं है अगर आप teammate account open करना जाते हो तो description में दीगई लिंक से कर सकते हो